हेलो फ्रेंड्स, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि संख्या पद्धति का मैं एक और वीडियो लेके आऊँगी, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो इससे पहले वाले वीडियो में मैंने चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं संख्या पद्धति के। अगर वो आप देखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं संख्या पद्धति के महत्वपूर्ण सवाल बाय Rumi Ayaz, तो आपको वीडियो आ जाएगा, तो आप देख सकते हैं, ठीक है ना। इसमें मैं चार क्वेश्चन करवाऊंगी और दो क्वेश्चन मैं और इम्पोर्टेंट करवाऊंगी, वो बाद में। देखो बच्चों, आज एडमिट कार्ड भी आ गया है नवोदय विद्यालय का, तो आप लोग डाउनलोड कर लीजिए और ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, बस एडमिट कार्ड आया है और बस आपको मेहनत करना है, पढ़ना है। अब बस ज़्यादा खुशी मत हो खुश मत होइए और एकदम खेलने कूदने मत लगिए, उससे ज़्यादा आपको परेशान नहीं होना है। एडमिट कार्ड आ गया, उसको निकाल के रख दीजिए और आप पढ़ने पर फोकस करिए, ठीक है। और देखिए यहाँ पे मैंने एक सवाल लिया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और बहुत ही ज़्यादा आता है। तो क्या है, जब माइनस एक को माइनस एक से सौ बार गुना किया जाए तो गुणनफल है। तो बच्चों इसको पहले बनाने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी ज़रूरी है कि माइनस माइनस क्या होता है, प्लस प्लस क्या होता है, माइनस प्लस क्या होता है, प्लस माइनस क्या होता है, ठीक है। तो माइनस माइनस होता है प्लस, प्लस प्लस होता है प्लस, माइनस प्लस होता है माइनस, प्लस माइनस होता है माइनस, ठीक है। तो एक ट्रिक क्या है इसका, सुपर ट्रिक, वो ये है कि जो सेम सेम होगा प्लस होगा, सेम सेम है तो प्लस, और अलग अलग है तो माइनस, अलग अलग है तो माइनस, ठीक है ना। ये ट्रिक है आपका। तो बोल रहा है माइनस एक को माइनस एक से सौ बार गुना करना है। अगर यहाँ पे सम संख्या होगा, अगर यहाँ पे सम संख्या होगा तो आंसर जो आपका है ना गुना करने के बाद जो आएगा वो प्लस में आएगा, ठीक है ना, क्योंकि माइनस माइनस को गुना किया तो प्लस आ गया, फिर माइनस माइनस गुना किया तो प्लस आ गया, तो दो बार ना गुना कर रहे हैं और दो सम संख्या, तो अगर सौ जितनी बार गुना करना है अगर वो सम संख्या है तो प्लस आएगा। अगर बोले आपको एक सौ एक बार गुना करना है तो माइनस माइनस हम लोग का प्लस आ गया, अब फिर एक बार गुना करना तो प्लस माइनस माइनस आ जाएगा। इसलिए अगर आपका विषम संख्या रहेगा, विषम अगर रहेगा आपको तो आपको आ जाएगा जो फाइनल आंसर माइनस में आएगा, और अगर सम संख्या रहेगा तो आपका प्लस में आएगा, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि एक को एक से गुना करें, कितनी बार भी, कितनी बार भी गुना करें, कितनी बार भी गुना करें आएगा वन ही, वन वन जब वन, वन वन जब वन, वन वन जब वन, वन वन जब वन, तो सौ बार करे हज़ार बार करे आपका आंसर आने वाला है वन ही। बात यह है कि माइनस में आएगा कि प्लस में आएगा, तो देखिएगा अगर आपको जो गुना करने बोला है वो सम संख्या में होगा तो प्लस में आएगा। अगर वही आपको बोलता है कि माइनस एक को माइनस एक से इक्यावन बार गुना किया जाए तो ये विषम संख्या है तो आपका माइनस वन आंसर आता है, ठीक है ना, लेकिन अभी आपका प्लस वन आएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन क्या है, देखिए क्या है कि संख्या पाँच आठ चार तीन पाँच छः में अंक पाँच के स्थानीय मूल्यों का योग क्या है।
देखिए बच्चों, दूसरा क्वेश्चन क्या है कि संख्या पाँच आठ चार तीन पाँच छः में अंक पाँच के स्थानीय मूल्य का योग क्या होगा? स्थानीय मूल्य का मतलब डरना नहीं है, स्थानीय मूल्य का मतलब स्थानीय मान ही हुआ, ठीक है ना, मूल्य मतलब मान ही हुआ। का योग क्या है? योग मतलब जोड़ होता है। स्थानीय मान तो जानते हैं निकालने के लिए, जैसे कि देखिए five eight four three five six में पाँच का, तो यहाँ पे दो पाँच है, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, इसका स्थानीय मान निकाल लीजिए। फाइव इंटू इकाई दहाई पे तो दस, यहाँ पे कितना आ जाएगा पचास, इसका निकालेंगे इसी तरह से फाइव इंटू इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, तो एक लाख एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच लाख हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है ना। इसका योग बोल रहा है, दोनों हमने निकल गए दोनों का स्थानीय मान, अब दोनों का योग निकाल दीजिए, दो तीन चार पाँच। देखिए स्थानीय मान वाले से भी क्वेश्चन आने के चांसेस है, हर बार जो है ना संख्या पद्धति से दो या तीन सवाल आते ही आते हैं, तो मैं जितना बता रही हूँ उसमें से ही आपको मैच करने वाला है। ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। दूसरा एक और क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान है, एकदम चुटकियों में बनने वाला है, वो क्या है? देखिए इसको गुना करना है बारह से, फिर जीरो से, फिर दो सौ इक्यावन से। आपको कहीं पर देखिए जीरो गुना में, तो आप समझिएगा कि जीरो जहाँ जाता है गुना में बर्बाद कर देता है, सिंपल आंसर जीरो, क्योंकि हम लोग किसी को भी अगर जीरो से गुना करेंगे तो जीरो ही ना आएगा, चाहे वो वन थाउजेंड ही क्यों ना हो। हम लोग जीरो से गुना कर रहे जीरो ही आ रहा है, जीरो जहाँ पे भी जाता है बर्बाद कर देता है, बस आपको यही याद रखना है गुना में, ठीक है ना, जोड़ में नहीं। अगर नाइन प्लस जीरो होगा तो वो नाइन होगा, इसलिए ध्यान दे दे के देख लीजिएगा कि जीरो है कि क्या है। आपको इतना लंबा गुना करने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे करोगे पहले कि इसको बारह से गुना करोगे फिर जीरो से गुना करोगे, नहीं, आप बस देखिए गुना में अगर जीरो है तो आंसर आपका फाइनल जीरो आने वाला है, ठीक है ना। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, अच्छा है, आने वाला है, अगर आ सकता है, आने के चांसेस है मतलब, ठीक है। एक और सवाल जो है बहुत ही आसान है और आने वाले चांसेस में आता है ये भी, इसका भी चांसेस बनता है फोर्टी परसेंट आने का। तो क्या है देखते हैं, देखिए को सात से भाग देने में भागफल होगा, मतलब कि सिंपल आपको भागा पूछा हुआ है ना, भागा आपका चेक करना चाह रहा है। चलिए हम देख के देख लेते हैं, है ना। सेवन, यहाँ पे हमने एक अंक तो ले नहीं सकते, दो अंक ले लेंगे, सेवन सेवन जो फोर्टी नाइन कट गया। अब यहाँ पे जीरो आ गया, जीरो तो सेवन के आता नहीं है, तो क्या करेंगे जीरो बार में देखिए यहाँ पे जीरो कटम कटम कर देंगे, ऊपर से क्या उतरेगा फोर। अब फोर से फिर मेरा काम नहीं चलेगा तो फिर से जीरो अंक दे के और एक अंक और उतार लेंगे, ये तो आता ही होगा। फिर सेवन फाइव से थर्टी फाइव, यहाँ पे उतर गया फाइव, यहाँ पे आ गया फिर सिक्स और सेवन एट से फिफ्टी सिक्स, ठीक है ना। ये आपका हो गया भागफल ये वाला। अगर आप चेक करना चाहते हैं कि मेरा आंसर सही है या गलत है तो क्या करिए seven zero zero five eight को सेवन से इंटू कर दीजिए, ठीक है ना। इंटू करके देखते हैं हम लोग, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स का सिक्स हैंड में five, seven four thirty five, thirty five four five, forty one, one hand में फोर, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे सात पच्चीस पैंतीस और पाँच चालीस के जीरो, हाथ में यहाँ पे चार, सेवन जीरो ज़ीरो और यहाँ पे फोर, सेवन जीरो ज़ीरो और सेवन सेवन चार फोर्टी नाइन। गुना करने पर अगर हमारा बीच वाला आ जा रहा है सेम टू सेम, मतलब हमारा भागा क्या है, सही है। ऐसा सिर्फ ये नहीं होता, यहाँ पे शेषफल भी जोड़ना होता है। शेषफल हमारा जीरो तो जीरो जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, वही ना आएगा, four nine zero four zero six. तो हमारा देखिए गुना करने के बाद अगर मेरा बीच वाला आ जा रहा है, इसका मतलब मेरा भागा सही है और हमारा भागफल ये हो गया, तो आप इसको आंसर टिक कर सकते हैं। तो ये बच्चों थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चार ठो, अभी भी दो बाकी है जो मैं करवाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। और बच्चों इसी में से मैच करने वाले हैं, आपका एडमिट कार्ड आ गया है, आप अच्छे से इसको डाउनलोड कर लीजिए, रख दीजिए शान से और अपना पढ़ाई में ध्यान दीजिए। एडमिट कार्ड को बार बार देखने से कोई फ़ायदा नहीं है, आप उसको इत्मीनान से कहीं रख दीजिए और पढ़ाई में ध्यान दीजिए। इसके बाद भी दो दो क्वेश्चन मैं बताऊंगी संख्या पद्धति से, जो आपके अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे और आपको एग्ज़ाम में हेल्प करेंगे। ठीक है, अगर इसमें से कोई डाउट होगा बच्चों तो मुझसे पूछ लीजिएगा। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। Thank you.